हेलो स्टूडेंट, मैं हूँ रीना, आप देख रहे हो REENA ACADEMY चैनल। आप सभी का मेरे चैनल पर स्वागत है। मैं अपने आज के इस वीडियो में आपके लिए लाई हूँ र के दूसरे स्वरूप रेफ का प्रयोग। तो बच्चों, आप सभी अंत तक बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। इस वीडियो के अंत तक आपको र रेफ से संबंधित संपूर्ण जानकारियां देखने को मिलेंगी। तो स्टूडेंट, ये देखिए र का पूर्ण रूप है ये, लेकिन इसके नीचे ये हलंत लगा है। तो इससे हमको ये पता चलता है कि जिस भी व्यंजन के नीचे ये हलंत लगा रहता है तो इसका मतलब होता है कि ये आधा है। क्यों आधा है? क्योंकि आप सभी को पता होना चाहिए जितने भी व्यंजन वर्ण होते हैं सब में स्वर का छोटा अ मिला होता है। तो जब उस स्वर, उस व्यंजन से जो है स्वर का अ निकाल देते हैं तो उसके नीचे ये हलंत, ये जो चिन्ह है, इसको लगा देते हैं, जिससे पता चलता है कि ये आधा व्यंजन है। तो उसी तरह से ये रहा आधा, क्योंकि इसके नीचे हलंत लगा है। और इसका दूसरा स्वरूप ये है जो व्यंजन के ऊपर लगा करके शब्दों के बीच में इसका प्रयोग करते हैं और इसको बोलते हैं रेफ। तो आज इसी के प्रयोग के बारे में हम पढ़ेंगे। तो स्टूडेंट, इसको पढ़ने से पहले हम आपको बता दे रहे हैं कि रेफ का प्रयोग जिस व्यंजन के ऊपर होता है उससे पहले इसका उच्चारण होता है। यानी यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस एग्जाम्पल के जरिए आप समझ सकते हैं कि यहाँ पर प के ऊपर ये र लगा है, जैसा कि सर्प शब्द में प के ऊपर लगा है। तो जब हम इसको उच्चारण करेंगे, जब पढ़ेंगे तो प के पहले ही हम र को पढ़ेंगे, जैसा कि सर्प, तो र के बाद प आ रहा है। समझ में आया बच्चों? अब इसमें हम आपको बताते हैं, जैसा कि जिस भी व्यंजन के ऊपर ये रेफ वाला र लगता है तो उस व्यंजन के पहले ही इस र का उच्चारण होता है, इस र को हम पढ़ते हैं। जैसे अभी हमने पढ़ा सर्प, तो र आ रहा है, फिर प आ रहा है, फिर गर्म, गर्म में पहले र आ रहा है तब जाके माँ आ रहा है। उसी तरह बर्तन, क्योंकि त के ऊपर यहाँ पे रेफ वाला र लगा है तो ब के बाद तुरंत र आएगा, तब त और तब न आएगा, अर्थात बर्तन। ठीक है बच्चों, तो आपको समझ में आ गया होगा कि जिस व्यंजन के ऊपर रेफ लगता है उस व्यंजन के पहले ही रेफ र का उच्चारण करने के बाद तब उस व्यंजन का उच्चारण होता है, जैसा कि सर्प, गर्म, बर्तन। तो आइए बच्चों, अब हम जो है आगे ये रेफ वाले र के संबंधित कुछ शब्दों को पढ़ते और समझते हैं। पर्व, चूर्ण, मार्ग, दर्जी, तर्पण, सूर्योदय, गर्म, पूर्ण, शार्क, मर्जी, दर्पण, वर्गाकार, पूर्व, चर्चा, कार्य, निर्मल, अर्पण, धर्मावतार, धूर्त, कर्ण, आर्य, कर्कश, घर्षण, आर्थिक, वर्ण, पर्चा, खर्चा, अर्जी, गर्दन, आशीर्वाद। तो स्टूडेंट, आप लोगों ने देखा और पढ़ा कि जिस भी व्यंजन के ऊपर ये रेफ र लगा है, उस व्यंजन से पहले ही इस र का उच्चारण हो रहा है। एक बार हम फिर से इसको पढ़ते हैं। पर्व, चूर्ण, मार्ग, दर्जी, तर्पण, सूर्योदय, गर्म, पूर्ण, शार्क, मर्जी, दर्पण, वर्गाकार, पूर्व, चर्चा, कार्य, निर्मल, अर्पण, धर्मावतार, धूर्त, कर्ण, आर्य, कर्कश, घर्षण, आर्थिक, वर्ण, पर्चा, खर्चा, अर्जी, गर्दन, आशीर्वाद। तो ये था बच्चों कुछ शब्द र रेप से संबंधित। अब हम इससे संबंधित कुछ वाक्यों को पढ़ेंगे। आज कोई धार्मिक पर्व है, आज कोई धार्मिक पर्व है। मार्ग में एक जुलूस में लोग धर्म की जय हो कहते जा रहे थे। एक रथ सजा है जिसमें एक दर्जन दर्पण लगे हैं। दर्पण बच्चों, दर्पण का अर्थ होता है शीशा, जिसमें आप लोग फेस देखते हो। उस पर महावीर जी की मूर्ति है। इसमें मेरी मौसी का बेटा गर्व भी गया है। गर्व किसी बच्चे का नाम है। पार्क में लोग चर्चा कर रहे हैं, अर्थात बातचीत कर रहे हैं। इस कार्य में बहुत खर्चा हुआ होगा। कार्य यानी काम, खर्चा यानी पैसे बहुत ज्यादा खर्च हुए थे। धर्म से कर्म बड़ा होता है। कर्म यानी काम। भगवान का आशीर्वाद सबके लिए है। धर्म और कर्म के नाम पर तर्क मत करो। ठीक है बच्चों, तो ये था र रेप से संबंधित कुछ वाक्य। अब हम कुछ शब्दों को देखेंगे जिसमें र रेफ का प्रयोग कैसे करते हैं। तो स्टूडेंट यहाँ पे देखिए कुछ शब्द है जिसमें हम र रेफ लगाएंगे। जैसा कि प के ऊपर हमने लगा दिया तो ये बना सर्प, गर्दन द के ऊपर लगेगा तो बन जाएगा गर्दन, घर्षण तो इससे शब्द बना घर्षण यानी रगड़ना, दर्पण नया शब्द बना कर्ण यानी कान। तो इस तरह से बच्चों व्यंजन वर्ण के ऊपर ही ये जो र रेफ होता है वो लगता है। ठीक है बच्चों, और ये आधा र है। ठीक है, ये रेफ जो है ये आधा र है, इस बात को आप ध्यान में रखिएगा। और ये हमेशा ये जो है व्यंजन के ऊपर ही लगता है। तो आइए अब हम इसके प्रश्न अभ्यास को करते हैं। रंगीन वर्ण पर रेफ की मात्रा लगाकर शब्द बनाओ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो रंगीन वर्ड है, इस रंगीन वर्ड पर ही आपको रेफ लगाना है। तो यहाँ पे हमने लगाया तो शब्द बना धर्म। अब यहाँ पे हमने रेफ लगा दिया, शब्द बना नर्तक यानी नाचने वाला पुरुष।
यहाँ पे शब्द बना घर्षण, यहाँ पे शब्द बना वर्गाकार, यहाँ पे शब्द बना अर्पण। अर्पण यानी किसी को दान देना। यहाँ पे नया शब्द बना गार्ड। गार्ड जैसा कि आप देखते हो, गार्ड जो सीटी बजाते हैं तब ट्रेन चलती है। अब यहाँ पे नया शब्द बना दर्पण यानी शीशा। यहाँ पे नया शब्द बना कार्य। यहाँ पे नया शब्द बना शार्क जो कि एक मछली है। यहाँ पे नया शब्द बना आर्य। ठीक है बच्चों, तो इन शब्दों में जो है रेफ को ऐड किया गया, तो ये ये शब्द बने हैं। अब नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्दों के शुद्ध रूप पर गोला बनाइए। तो यहाँ पे चार शब्द दे रखे हैं, उन चारों शब्दों में जो सही शब्द है उस पर हमको सर्कल करना है। तो हमने यहाँ पे किया, तीसरा इसमें सही है सर्प, यहाँ पे सर्कल किया। दूसरा शब्द यहाँ पे सही है वर्षा, यहाँ पे सर्कल किया। तीसरा शब्द इसमें नर्तक सही, इस पे हमने यहाँ पे जो है सर्कल किया। चौथा शब्द यहाँ पे दर्शन सही है, तो हमने इस पे सर्कल किया। अब नेक्स्ट है, चित्र देखकर शब्द पूरे कीजिए। तो इसमें भी वही रेफ मिसिंग था, रेफ की मात्रा, तो हमने उसको लगा के शब्द पूरा किया, बना शब्द टार्च, वर्षा, सूर्य। तो स्टूडेंट हमारा ये भी जो र रेफ वाला जो है पाठ कंप्लीट हो गया। तो आपको कैसी लगी हमारे वीडियो? अगर हमारे वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। तो मिलते हैं हम आपसे अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।